राधे राधे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल में। आज मैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ। Soya Badi और हरे मटर की सब्ज़ी मैं बनाने वाली हूँ, बहुत ही टेस्टी, स्वादिष्ट। चलिए तो फ्रेंड्स, ज़्यादा देर ना करते हुए इसे हम शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए मैंने 100 ग्राम Soya Badi भिगो के रख दिया है पानी में। और यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई में तेल डाल के गैस पे रख दिया है। दो मीडियम साइज़ का कटा हुआ आलू डालकर इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, इस सब्ज़ी में आलू कोई ज़रूरी नहीं है डालना। अगर मैं आपको पसंद हो तो ही डालिए, नहीं तो नहीं डालिए। बहुत लोग ये सब्ज़ी बिना आलू के भी बनाते हैं, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा आलू डाल दे रही हूँ। और आलू को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए हमारा आलू फ्राई हो गया है, इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। और उसी तेल में हम Soya Badi भी डालकर अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। Soya Badi का पानी मैंने निकाल कर अच्छी तरह से धुल के इसका पानी निचोड़ दिया है और इसे डाल के अच्छी तरह से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे और Soya Badi को चलाते हुए अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं रखेंगे गैस को, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाते हैं, जल जाते हैं Soya Badi. और यहाँ पे देखिए मैंने तीन मीडियम साइज़ का प्याज काट के रख लिया है और तीन मीडियम साइज़ का टमाटर भी ले लिया है। इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर रख लेंगे। एक मिक्सर का जार ले लेंगे और थोड़ा सा लहसुन देखिए मैंने डाल दिया है, दो इंच अदरक, और इसी में डाल देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। प्याज भी डाल देंगे इसी में। प्याज वाला मसाला हम बिना पानी के भी पीस सकते हैं फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि पानी डालकर ही पीसें, वैसे भी पीस कर तैयार कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए हमारा Soya Badi हल्का फ्राई हो गया है। अभी इसे हम और फ्राई करेंगे। कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से धीरे धीरे अच्छी तरह से इसे चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, Soya Badi अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। और अब हम इसे भी एक बर्तन में निकाल लेंगे। और उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और हम डालेंगे, ज़्यादा तेल हम नहीं डालेंगे। दो तेज पत्ता डाल देंगे। तेल गर्म होने के बाद एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज इसे डाल के अच्छी तरह से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे देखिए हमारा प्याज अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। दो चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, दो चम्मच सब्जी मसाला भी डाल देंगे। मसाले को एक मिनट तक भूनेंगे। मसाले का कच्चापन ख़त्म हो जाता है, ऐसे हम मसाले भूनते हैं। और पीसा हुआ मसाला भी इसी में डाल देंगे।
सारे मसाले डालने के बाद इसी में डाल देंगे टमाटर जो मैंने काट के रखा हुआ है। टमाटर को डालने के बाद इसी में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। मसाले को अच्छी तरह से भूनेंगे 10 से 15 मिनट मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए। और इसी में हरा मटर भी डाल देंगे। लगभग एक कप हरा मटर मैंने डाल दिया है और इसे डाल के अच्छी तरह से मिला देंगे। कढ़ाई को 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे ढक देंगे और बीच में एक दो बार इसे हम खोलकर चला देंगे ताकि ये मसाले जले नहीं नीचे से। और ये देखिए फ्रेंड्स 10 मिनट हो गए हैं, मसाला हमारा अच्छी तरह से भुन गया है, मसाले से तेल भी निकल गया है। और इसी में डाल देंगे फ्राई हुआ आलू और Soya Badi, दोनों डाल के अच्छी तरह से मिला देंगे। और एक बार फिर से कढ़ाई को ढक देंगे पाँच मिनट तक के लिए मीडियम फ्लेम पे। पाँच मिनट के बाद देखिए फ्रेंड्स, आलू, Soya Badi और मसाले अच्छी तरह से भुन गए हैं, आप देख सकते हैं। जितने अच्छे से हम मसाले को भूनेंगे उतना ही अच्छा हमारे सब्जी का टेस्ट आएगा। इसीलिए मसाले को बहुत अच्छी तरह से भूनना चाहिए। और मसाला हमारा अच्छी तरह से भून गया है और इसी में हम डाल रहे हैं एक गिलास दूध। और दूध डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। और अब हम डालेंगे इसमें पानी, ग्रेवी के हिसाब से पानी डालेंगे। एक गिलास मैंने दूध डाला है और लगभग एक गिलास पानी डाल देंगे। अच्छी तरह से सब्जी को मिला देंगे। इसे मिलाने के बाद कढ़ाई को ढक देंगे दस मिनट तक के लिए मीडियम फ्लेम पे। और चलिए चेक कर लेते हैं हमारे सब्जी का क्या हालचाल है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमारा सब्जी बनकर तैयार हो गया है। आलू भी गल गया है, मटर भी गल गया है। बहुत ही स्वादिष्ट है ये सब्जी। एक बार आप ज़रूर से ट्राई करिएगा हमारा ये रेसिपी। और ऊपर से थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल देंगे। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अपने अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।